Examपार यूट्यूब चैनल में आज की क्लास में अपन पढ़ रहे हैं अलंकार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आप सभी के लिए क्लास लाई जाती है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप सभी के लिए यहाँ पर करवाए जाते हैं, तो सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइएगा। आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है देख लेते हैं। आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, उससे पहले आप सभी के लिए बता दें hindi sahitya में 3000 प्रश्नों की पीडीएफ जिनके लिए परचेस करना है आप परचेस कर सकते हैं। मात्र 100 रुपए की पीडीएफ hindi sahitya की 3000 इसमें प्रश्न है। नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, संपर्क कर लें 9399553966 पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन दिया गया है कि द्रग उर्जत टूटत कुटुम जुरत चतुर्चित प्रीति परति गांठ दुर्जन हिय दई नई अहरीति। उपरोक्त पंक्तियों में इनमें से कौन सा अलंकार होगा? क्वेश्चन नंबर 49 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, अलंकार बताना है। बताइएगा संगति, विरोधाभास, व्यतिरेक या फिर अन्योक्ति। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 49 दिया गया है। 49 में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। तो यहाँ पर असंगति अलंकार होगा। विकल्प नंबर ए वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, असंगति अलंकार। कारण और कार्य में संगति न होने पर असंगति अलंकार होता है। इस पंक्ति में उलझ तो नेत्र रहे हैं और गांठ दुर्जन के हृदय में पड़ रही है। इस पर भी जो है टूट कुटुंब यानी कि परिवार रही है। यहाँ पूरी तरह से कार्य एवं कारण की असंगति बनी हुई है। क्वेश्चन यहाँ पर 50 दिया गया है, देखिएगा, जहां पहला वाक्य उपमेय और दूसरा वाक्य उपमान तथा उनके साधारण धर्मों में बिंब प्रतिबिंब भाव हो वह कौन सा अलंकार होता है? जैसे पगी प्रेम नंदलाल के हमें न भागत भावत जोग और मधुप राजपद पाए के भीख के मांगत लोग। ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। प्रतिवस्तु उपमा, दृष्टांत उपमा या फिर अर्थन्यास, बताइए। क्वेश्चन नंबर 50 में चयन करना है। यहाँ पर आप सभी के लिए अलंकार चयन करना है। तो दृष्टांत आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प सही आंसर होगा। दृष्टांत आप सभी का सही आंसर है। आनंद जी, संजू जी, दीपक जी, दृष्टांत आप सभी का सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पर अर्थालंकार? अर्थालंकार आप सभी के लिए रूपक, यमक, अनुप्रास या श्लेष चयन करिएगा। 751 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है? अर्थालंकार आप सभी के लिए बताना है। चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं और अर्थालंकार में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। कौन सा अर्थालंकार है? तो विकल्प आप सभी का यहाँ पर लवली जी विकल्प नंबर 1 सही आंसर है। रूपक अलंकार जो है अर्थालंकार के अंतर्गत आता है। रूपक अलंकार उपमेय या उपमान।
का आरोप या उपमान और उपमेय का अभेद ही रूपक है। और शेष जो है यमक, अनुप्रास, श्लेष, ये जो है शब्द अलंकार माने जाते हैं। उपमेय में उपमान के निषेध रहित आरोप होने पर कौन सा अलंकार होगा? क्वेश्चन नंबर 52 में चयन करना, वक्रोक्ति, उत्प्रेक्षा, उपमा या फिर रूपक। क्वेश्चन नंबर 752 में आप सभी के लिए चयन करना है। 752 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? उपमेय में उपमान के निषेध रहित आरोप होने पर कौन सा अलंकार होगा? यहाँ पर अलंकार आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। 52वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर रूपक अलंकार होगा। कौन सा अलंकार है? रूपक। डी वाला <laughs> विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। रूपक अलंकार आप सभी का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 53 यहाँ पर दिया गया है। 53वां क्वेश्चन है, काव्य का अनिवार्य तत्व क्या नहीं है? नहीं बताना है। शब्द तत्व, अलंकार तत्व, अर्थ तत्व या फिर भाव तत्व। काव्य का अनिवार्य तत्व क्या नहीं है? नहीं आप सभी के लिए यहाँ पर 53 में चयन करना है। 753 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। काव्य का अनिवार्य तत्व क्या नहीं है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है अलंकार तत्व। विकल्प आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अलंकार तत्व आप सभी का सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर आप सभी लोगों ने जिन्होंने बी चयन किया है उनका सही आंसर है। चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार होगा? श्लेष, रूपक, उपमा या फिर दृष्टांत। क्वेश्चन नंबर 54 में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? 54 में 754 में आप सभी का सही आंसर है। यहाँ पर अलंकार होगा कौन सा? रूपक। रूपक अलंकार आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। रूपक अलंकार आप सभी का सही आंसर है। चरण कमल बंदो हरिराई में रूपक अलंकार होगा। यहाँ पर देखिएगा, उपमेय पर उपमान का आरोप या उपमान और उपमेय का अभेद ही रूपक है। यहाँ पर चरण को कमल के समान बताया गया है, अर्थात उपमेय में उपमान के रूप में प्रदर्शित किया गया है, इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार प्रकट होता है। एक ही शब्द के दो या अधिक अर्थ वाले अलंकार का नाम क्या है? श्लेष है, अन्योक्ति है, वक्रोक्ति है, यमक है। क्वेश्चन नंबर 55 में चयन करना है। 755 में क्या होगा सही आंसर बताइएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि एक ही शब्द के दो या अधिक अर्थ वाले अलंकार का नाम क्या है, ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, वहां पर अलंकार का नाम होगा श्लेष। विकल्प नंबर 1 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा श्लेष, जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। जहां एक ही शब्द के दो या अधिक अर्थ वाले अलंकार जो है श्लेष है, जहां किसी की बात किसी और पर डालकर कही जाए वहां अन्योक्ति अलंकार होता है। और जहां एक या एक से अधिक शब्द एक से अधिक बार प्रयुक्त हो एवं अर्थ भी प्रत्येक बार भिन्न भिन्न हो तो वहां पर यमक अलंकार होता है। क्वेश्चन यहाँ पर 56 दिया गया है कि एक उपमेय के लिए अनेक उपमान प्रस्तुत होने पर कौन सा अलंकार होता है। 56 में चयन करना है, बताइएगा।
क्या होगा आप सभी का सही आंसर? एक उपमेय के लिए अनेक उपमान प्रयुक्त होने पर कौन सा अलंकार होता है? उपमा, पूर्णोपमा, लुप्तोपमा या फिर मालुपमा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 56 दिया गया है। 56 में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प सही आंसर है। मालुपमा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। मालुपमा आप सभी का सही आंसर होगा। क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? 57वां क्वेश्चन है, सत्य कथन के स्थान पर असत्य कथन हो तो कौन सा अलंकार होता है? भ्रांतिमान, विभावना, अपनहूति या फिर प्रतीप अलंकार होता है। 57 में चयन करना है, सत्य कथन के स्थान पर असत्य कथन हो तो कौन सा अलंकार होता है? अंजू जी, प्रमोद जी, राखी जी, सभी लोगों के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सत्य कथन के स्थान पर असत्य कथन हो तो वहां पर अलंकार होता है कौन सा? विकल्प नंबर सी आप सभी का सही आंसर है, अपनहूति अलंकार होगा। सी वाला विकल्प है आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, अपनहूति अलंकार आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 58 है, था स्वप्न या मति भ्रम, माया की हाय छल था, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? संदेह अलंकार है, दृष्टांत, भ्रांतिमान, अतिशयोक्ति। 58 में सही आंसर चयन करिएगा। था स्वप्न या मति भ्रम, माया की हाय छल था। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया 58 और 58 में आप सभी का सही आंसर होगा विकल्प नंबर 1 यानी कि संदेह अलंकार। कौन सा अलंकार होगा? संदेह अलंकार आप सभी का यहाँ पर ए वाला विकल्प सही आंसर है। संदेह अलंकार आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, ये पूछा जाता है कि बांधा तो विदु को किसने इन काली जंजीरों से, मणि वाले पणियों का मुख क्यों भरा हुआ हीरों से। इसमें अतिशयोक्ति अलंकार है। क्वेश्चन नंबर 59 में चयन करना है कि पीपर पात सरस मनडोला में कौन सा अलंकार होगा? उपमा, उत्प्रेक्षा, विभावना, रूपक, चयन करिएगा। 59 में पीपर पात सरस मनडोला में कौन सा अलंकार है? इनमें से आप सभी लोग चयन करिएगा। 59वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। 59 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, यहाँ पर उपमा अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उपमा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर 1 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। पीपर पात सरस मनडोला में उपमा अलंकार है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया है? क्वेश्चन नंबर 60 यहाँ पर दिया है। 60 में आप सभी के लिए बताना है, तो पर 12 उर्वशी सुने राधिके सुजान, तू मोहन की उर्वशी है उर्वशी समान। प्रस्तुत दोहे में अलंकार चयन करना है। 60 में आप सभी का सही आंसर क्या होगा?
तनु जी बताइएगा, सभी लोग चयन करते जाइएगा। 60 में चयन करना है। यहाँ पर अलंकार बताने कौन सा अलंकार होगा, तो विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है यमक। सभी लोग बता रहे हैं कि यहाँ पर तो यमक अलंकार है। सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, प्रस्तुत दोहे में यमक अलंकार है। यमक अलंकार जिस काव्य में समान शब्द के अलग अलग अर्थों में आवृत्ति हो वहां यमक अलंकार होता है। यानी यहाँ एक ही शब्द जितनी बार आए उतनी ही जो है अलग अलग अर्थ दें। उपर्युक्त पंक्ति में उर्वशी शब्द के अलग अलग अर्थ हैं। एक उर्वशी नामक अप्सरा और उर्वशी यानी कि हृदय में बसी हुई। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर 61 में आप सभी के लिए बताना है कि बृह भुवगम तन वसे मंत्र न लागे को राम वियोग न जीवे जीवे तो बोरा हुई। पंक्ति कबीर के इस पद में कौन सा अलंकार है, ये आप सभी के लिए चयन करना है, बताइए। उपमा है या फिर उत्प्रेक्षा, विभावना, रूपक। क्वेश्चन नंबर 61 में आप सभी के लिए चयन करना है। 61 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा यहाँ पर डी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर रूपक। रूपक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। रूपक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, 62वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। 62 में आपके लिए निम्नलिखित में से उपमा अलंकार किस पंक्ति में है, ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। तट तमाल तरुवर बहु छाए, या फिर मानो मदन दुंद भी दीनी, या फिर हे उत्तरा के धन रहो तू उत्तरा के पास ही, या फिर हंसने लगे सब हरि आहा पूर्णेंदु सा मुख खिल गया। 62 में चयन करना है। 62 में आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है, तो विकल्प नंबर डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। हंसने लगे सब हरि आहा पूर्णेंदु सा मुख खिल गया, विकल्प आप सभी का यहाँ पर डी वाला जो विकल्प है इसमें उपमा अलंकार होगा। उपमा का शाब्दिक अर्थ है सादृश्य, समानता या फिर तुलना, तो यहाँ पर उपमा अलंकार जो है सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है 63 में चयन करना कि अंशु वन जल सींचे सींचे प्रेम बोली बोई, अब तो बेली फैल गई आनंद फल हुई। इन पंक्तियों में प्रयुक्त अलंकार बताना, उपमा है, उत्प्रेक्षा है, रूपक है, अनुयुक्ति है। 63 में आप सभी लोग चयन करिएगा कौन सा अलंकार होगा।
क्वेश्चन नंबर 63 में सही आंसर आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। 63 में आप सभी का सही आंसर होगा सी वाला विकल्प, यानी कि रूपक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्या है सही आंसर? रूपक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सी वाला विकल्प। जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है रूपक, उनका यहाँ पर सही आंसर है। रूपक के तीन भेद होते हैं, सांग रूपक, निरंग रूपक और परंपरित रूपक। क्वेश्चन यहाँ पर 64 दिया गया है। 64 में बताना जहां प्रशंसा के बहाने निंदा की जाए अथवा निंदा के बहाने प्रशंसा की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? प्रतीप या फिर अर्थांतरन्यास या फिर असंगति या फिर ब्याज स्तुति। क्वेश्चन यहाँ पर 64 दिया, जहां प्रशंसा के बहाने निंदा की जाए तथा निंदा के बहाने प्रशंसा की जाए वहां पर कौन सा अलंकार होता है, ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो 64 में आप सभी का सही आंसर है ब्याज स्तुति। ब्याज स्तुति आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर ब्याज स्तुति अलंकार होता है। ये प्रतीप का शाब्दिक अर्थ है उल्टा या विपरीत, जहां पर उपमेय को उपमान से श्रेष्ठ बताकर उपमान का तिरस्कार किया जाए तब वहां जो है प्रतीप अलंकार होता है। असंगति का शाब्दिक अर्थ होता है संगति ना बैठना, जहां पद में कारण और कार्य में संगति ना बैठे तो वहां पर असंगति अलंकार होगा, और जहां कारण कहीं हो और कार्य कहीं हो तो वहां असंगति अलंकार होता है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा कि किस अलंकार में वाच्यार्थ गौण और व्यंग्यार्थ प्रधान होता है। क्वेश्चन नंबर 65 में चयन करना है। वक्रोक्ति में समासोक्ति, अन्योक्ति, अतिशयोक्ति। 65 में सही आंसर चयन करिएगा। चयन करना है आप सभी के लिए कि किस अलंकार में वाच्यार्थ गौण और व्यंग्यार्थ प्रधान होता है। तो 65 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी आप सभी का सही आंसर है अन्योक्ति। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अन्योक्ति आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। जहां आप प्रस्तुत के माध्यम से प्रस्तुत की व्यंजना की जाए वहां पर अन्योक्ति अलंकार होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर 66 दिया गया है। 66 में आप सभी लोग चयन करिएगा कि नीकी पे फीकी लगे बिन अवसर की बात, जैसे वर्णित युद्ध में नहीं श्रृंगार सुहात। उक्त पंक्तियों में प्रयुक्त अलंकार बताना है। अन्योक्ति, दृष्टांत, उदाहरण या फिर उपमा। 66 में आप सभी के लिए सही आंसर चयन करना है। कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है 66 में चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और यहाँ पर आपके लिए इन पंक्तियों में अलंकार बताना है। तो उदाहरण आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। उदाहरण आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। उदाहरण अलंकार, जहां एक वाक्य कहकर उसके उदाहरण के रूप में दूसरा वाक्य कहा जाए तथा दोनों वाक्यों का साधारण धर्म भिन्न होने पर भी उसमें वाचक शब्द के द्वारा समानता दिखाई जाए तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? उदाहरण अलंकार। इसमें वाचक शब्द जिमी, जैसे, ज्यों, ये आते हैं, ये जो है।
इसमें वाचक शब्द आते हैं। क्वेश्चन आपका यहाँ पर 67 दिया गया, निम्नलिखित में से विभावना अलंकार किस पंक्ति में है? 67 में बताइएगा। तंत्र नाद कवित्व रस सरस राग रति रंग अनन अन बूढ़े बड़े बूढ़े तरे जे बूढ़े सब संग, या फिर मुनि तापस जिन पे दुखी लही ते नरेश बिनु पावक ददही, या फिर अवदेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में बहरे, या फिर नर की अरु नल, नर की अरु नल नीर की गति एक ही करे जो जे तो नीचो है चले ते तो ऊंचो हुए। इनमें से आप सभी के लिए 67 में चयन करना है, तो बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर विभावना अलंकार है कि मुनि तापस जिनमें दोहे दुख लही ते नरेश बिनु पावक ददही, इसमें जो है कौन सा अलंकार होगा? विभावना अलंकार। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर। जहां कारण के ना होने पर भी कार्य का होना पाया जाए तो वहां पर विभावना अलंकार होता है। इस पंक्ति में यह बताया गया कि जिसमें मुनि और तपस्वी दुख पाते हैं वे राजा बिना अग्नि के जलकर भस्म हो जाते हैं। बिना अग्नि का जलना अर्थात यहाँ कारण नहीं, फिर भी कार्य हो रहा है, अतः यहाँ पर विभावना अलंकार होगा। क्वेश्चन नंबर 68 में आप सभी के लिए चयन करना अंजलि जी कि किस आचार्य ने शब्द अलंकारों को अधम काव्य, अर्थालंकारों को मध्यम काव्य और गुणीभूत व्यंग और ध्वनि को क्रमशः उत्तम और उत्तोत्तम कहा है? वह आचार्य आप सभी के लिए दिनेश जी चयन करना है, बताइएगा, चयन करिएगा। पंकज जी, सुरेंद्र जी, मम्मट, विश्वनाथ, बामय, आनंदवर्धन। 68 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। किस आचार्य ने ये जो है कहा है? तो आप सभी का सही आंसर है मम्मट। किन्होंने कहा है? मम्मट। विकल्प नंबर ए वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। मम्मट आप सभी का सही आंसर। प्रतीप अलंकार के कितने भेद होते हैं? 4, 5, 8, 6। क्वेश्चन नंबर 69 में सही आंसर चयन करिएगा। प्रतीप अलंकार के कितने भेद होते हैं? लाइक नहीं किए हैं बहुत सारे लोग, जल्दी से एक बार लाइक अवश्य कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर 69 दिया गया है। 69 में आप सभी का सही आंसर है 5 भेद होते हैं। कितने? 5। प्रतीप अलंकार के 5 भेद होते हैं। बिल्कुल सही। प्रतीप का अर्थ होता है विलोम या उल्टा। वस्तुतः यह उपमा का ही एक विशेष भेद है। इसके प्रथम, द्वितीय क्रमशः इसके पंचम तक इसके 5 भेद बताए गए हैं। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर 70वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। यह है आपका 70वां क्वेश्चन कि दूर दूर तक विस्तृत था नभ, स्तब्ध उसी के हृदय समान। प्रसाद जी की इस पंक्ति में कौन सा अलंकार होगा? 70 में सही आंसर चयन करना है। 70 में आप सभी का सही आंसर विभावना, प्रतीप, विषम या फिर श्लेष अलंकार है। दूर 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 तक विस्तृत था नभ, स्तब्ध उसी के हृदय समान।
तो क्वेश्चन नंबर 70 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रतीप अलंकार आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। प्रतीप अलंकार आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शब्द अलंकार कौन सा है? 71 में आप सभी के लिए चयन करना है। शब्द अलंकार आप सभी लोग चयन करेंगे। दीपक, यमक, रूपक, उपमा, बताइए। शब्द अलंकार आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, कौन सा यहाँ पर शब्द अलंकार है? 71 में आप सभी के लिए चयन करना है। तो यमक जो है शब्द अलंकार है। शब्द अलंकार यमक आप सभी का बी वाला विकल्प जो है वह सही आंसर होगा। यमक शब्द अलंकार है। निम्नलिखित अलंकार शब्द अलंकार की श्रेणी में आते हैं। अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति और वीप्सा, ये अलंकार जो है शब्द अलंकार कहलाते हैं। तो बी वाला विकल्प यमक यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा है, 72वां क्वेश्चन है कि पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सपूत तो का धन संचय, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार होगा बताइएगा। लाटानुप्रास, वृत्तानुप्रास या फिर श्रुतानुप्रास, छेकानुप्रास। 72वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा 72 में अलंकार चयन करना MS Verma ji, Vipul ji, Umesh ji, विकल्प नंबर 1 सही आंसर है। लाटानुप्रास आप सभी का सही आंसर होगा। लाटानुप्रास आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। प्रश्न में दी गई पंक्ति में लाटानुप्रास का उदाहरण है। लाटानुप्रास अनुप्रास अलंकार का एक भेद माना जाता है जब एक शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति उसी अर्थ में हो पर तात्पर्य या अन्वय में भेद हो तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? लाटानुप्रास। क्वेश्चन यहाँ पर 73 दिया गया है कि दिवस का अवसान समीपता गगनता कुछ लोहित हो चला, तरु से कापरती अब राजती कमलिनी कुल वल्लभ की प्रभा। कौन सा अलंकार इन पंक्ति में 73 में चयन करना है बताइए, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन नंबर 73 यहाँ पर दिया गया है और 73 में बी होगा सही आंसर, यानी कि स्वभावोक्ति आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बी वाला विकल्प है आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। इस पंक्ति में स्वभावोक्ति अलंकार है। काव्य में किसी वस्तु, व्यक्ति या स्थिति के स्वाभाविक वर्णन से इस अलंकार की दृष्टि होती है। इस अर्थ अलंकार की सादगी में चमत्कार रहता है। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है 74वां क्वेश्चन है, तिन्ही सुहाई ना अवध वधावा, चोरही नंदिनी रातिना भावा। इस चौपाई में कौन सा अलंकार होगा? निदर्शना या फिर लुप्तोपमा या फिर वक्रोक्ति या फिर प्रतिवस्तुपमा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है 774वां क्वेश्चन है और 774 में आप सभी का सही आंसर क्या होगा?
ये बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यहाँ पर होगा प्रतिवस्तुपमा अलंकार है। डी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। इस चौपाई में प्रतिवस्तुपमा अलंकार, इस अलंकार में प्रत्येक वाक्यार्थ में उपमा अर्थात साधर्म्य का कथन होता है। जहां बिना कारण के कार्य होता है वहां पर कौन सा अलंकार है, ये आप सभी के लिए चयन करना है। अतिशयोक्ति, विभावना, यमक या फिर विषम। 75 में आप सभी के लिए चयन करना है। 75 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? जहां बिना कारण के कार्य होता है तो वहां पर अलंकार कौन सा होता है, ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो विकल्प नंबर 75 में बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है, विभावना अलंकार होता है वहां पर, विभावना आप सभी का सही आंसर है। जैसे बिनु पग चले सुनु बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधिनाना, ये जो है विभावना अलंकार का एक उदाहरण दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 76 यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित छंद में कौन सा अलंकार है बताइएगा। माधव धनी आयल कट भांति, प्रेम हेम परखा ओल कसौटी, भादव कहूँ तिथि राती। क्वेश्चन नंबर 76 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, कौन सा यहाँ पर अलंकार होगा। ये छंद यहाँ पर दिया गया है, छंद में अलंकार बताना है। कीर्ति जी सभी लोग चयन करिएगा, सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं, बहुत बढ़िया यहाँ पर आंसर बता रहे हैं आप लोग, और आप सभी का यहाँ पर 76 में सही आंसर होगा। परंपरित रूपक अलंकार है, यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर है। परंपरित रूपक अलंकार यहाँ पर सही आंसर होगा। परंपरित रूपक में एक रूपक के द्वारा दूसरे रूपक की पुष्टि होती है। क्वेश्चन नंबर 77 यहाँ पर दिया गया है। 77 में बताना हे पुरुष सह तुम भी यह शक्ति करो धारण में कौन सा अलंकार है? यमक, रूपक, अनुप्रास या फिर विभावना। चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया 77, हे पुरुष सह तुम भी यह शक्ति करो धारण में कौन सा अलंकार है? 77 में बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर रूपक अलंकार सही आंसर है। बी वाला विकल्प, यहाँ पर बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है ये यहाँ पर रूपक अलंकार होगा, बिल्कुल सही आंसर आप सभी लोगों ने विकल्प नंबर 2 जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है रूपक अलंकार, उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है 78वां क्वेश्चन है, देखिएगा 78वां क्वेश्चन है कि भरत ही होए ना राजमद विधि हरि हर पद जाई, कब हुक काजी सी करनी क्षीर सिंधु बिलगाई। इस दोहे में कौन सा अलंकार है? विनियुक्ति, दृष्टांत, उपमा, रूपक। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 78 दिया गया है।
और 78 में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? कल्पना जी, अरविंद जी, रमेश जी, इसमें अलंकार बताना है। तो बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, दृष्टांत अलंकार होगा। कौन सा दृष्टांत है? बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, दृष्टांत अलंकार है। जहां उपमेय और उपमान के साधारण धर्म का बिंब प्रतिबिंब भाव प्रदर्शित किया जाए तथा वाचक शब्द का उल्लेख ना हो वह दृष्टांत अलंकार होता है। 79वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित दोहे में कौन सा अलंकार है? सतगुरु की महिमा अनंत, अनंत किया उपकार, लोचन अनंत उघाड़िया, अनंत दिखावड़हार। श्लेष अलंकार है, रूपक है, यमक है, उपमा है। क्वेश्चन नंबर 79 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर 79 में सही आंसर है। 79 में क्या है सही आंसर? सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर। यहाँ पर यमक अलंकार होगा, यमक अलंकार है। इस जो दोहा दिया गया है इस पंक्ति में यमक अलंकार है। यहाँ अनंत शब्द के एकाधिक अर्थ हैं, अनंत यहाँ पर दिया गया, बिल्कुल सही। वर्णों की आवृत्ति जहाँ हो वहां अलंकार होता है, अनुप्रास, श्लेष, रूपक या फिर यमक। 80वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, बताइएगा वर्णों की आवृत्ति जहां हो वहां अलंकार होता है, कौन सा अलंकार होता है? 80 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। कुलदीप जी जल्दी से एक बार शेयर कर दीजिएगा इस क्लास को, लाइक कर लीजिएगा सभी लोग। क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि अनुप्रास होगा सही आंसर। वर्णों की आवृत्ति जहां हो वहां अनुप्रास अलंकार होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया है, 81वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 81 यहाँ पर है कि सजल नीरद सी कलाकांति थी, इस पंक्ति में रेखांकित अंश में अलंकार बताना है। सजल नीरद सी, इसमें आपके लिए बताना है कौन सा अलंकार होगा, रूपक, उपमा या फिर यमक या फिर उत्प्रेक्षा। क्या है सही आंसर, चयन करिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण यहाँ पर दिया गया है देवराज पाल जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्या है सही आंसर? उपमा होगा सही आंसर। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। उपमा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सजल नीरद सी, इस रेखांकित पद में अंश में कौन सा समास सॉरी अलंकार है? उपमा अलंकार होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर 82वां क्वेश्चन है। देखिएगा 82 में आप सभी के लिए चयन करना है कि से मुख सरस से मुख भाई, पंक्ति में कौन सा अलंकार होगा?
अनन्वय, प्रतीप, विभावना या फिर रूपक। तो आप सभी का यहाँ पर 82 में सही आंसर है यहाँ पर कि से मुख सरस से मुख भाई में पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो आप सभी का सही आंसर होगा यहाँ पर विभावना नहीं, अनन्वय। आप सभी का यहाँ पर ये वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अनन्वय आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर 1 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। 83वां क्वेश्चन है कि बहुरी विचार कीन कीन मन माही, से वदन सम हिमकर नाही, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? क्वेश्चन नंबर 83 में आप सभी के लिए बताना है। बताइएगा उत्प्रेक्षा, रूपक, अनन्वय या फिर प्रतीप अलंकार है। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया है 283 और 283 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। यहाँ पर अलंकार कौन सा होगा? बहुरी विचार कीन मन माही, से बदन सम हिम कर नाही, इसमें आप सभी का यहाँ पर प्रतीप होगा सही आंसर। अंजलि जी बी वाला विकल्प नहीं, डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर बहुत बढ़िया, डी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। कंचन जी अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा। प्रतीप अलंकार जहां उपमान को उपमेय के समान कहा जाए अथवा उपमेय को उपमान से श्रेष्ठ बताया जाए वह प्रतीप अलंकार होता है। यहाँ पर आप सभी के लिए बताना है कि उपमेय को किसके समान बतलाया जाता है, बताइए। उपमेय को जिसके समान बतलाया जाता है उसे कहते हैं सादृश्यवाचक, उपमेय, उपमान या साधारण धर्म। 84वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। 84 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है कौन सा विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। उपमेय को जिसके समान बतलाया जाता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? उपमान कहते हैं। क्या कहते हैं? उपमान। आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर, उसे उपमान कहते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पर 85वां क्वेश्चन है। सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, कि सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है, में कौन सा यहाँ पर अलंकार होगा? क्वेश्चन नंबर 85 में चयन करना है। बताइए, नियुक्ति है, विरोधाभास है, संदेह, उपमा है। क्वेश्चन नंबर 85 का सही आंसर चयन करिएगा। नारी बीच सारी है कि सारी बीच, सॉरी सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, कि सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है, यहाँ पर संदेह अलंकार है। संदेह आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही। जब रूप रंग आदि की सादृश्यता के कारण उपमेय में उपमान का संशय हो तथा यह संशय निरंतर बना रहे तो वहां पर संदेह अलंकार होता है। क्वेश्चन यहाँ पर 86 दिया गया है, सुमिलित करना है। चलिए सुमिलित कर देते हैं। 86 में क्वेश्चन महत्वपूर्ण है।
श्लेष अलंकार, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, दृष्टांत और यहाँ पर ये कूट भी देगा, इनकी सहायता से आप सभी के लिए सम्मिलित करना है। ये कूट देख लीजिएगा। चलिए सम्मिलित कर देते हैं। यहाँ पर सबसे पहले है श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार का क्या होगा सही आंसर? जहां एक शब्द के अनेक अर्थ निकलते हों वहां पर श्लेष अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार कहाँ होगा? उत्प्रेक्षा अलंकार है जहां उपमेय में उपमान की संभावना हो तो वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। अतिशयोक्ति अलंकार कहाँ है? अतिशयोक्ति अलंकार किसी वस्तु का बड़ा चढ़ाकर वर्णन हो जहां, वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार है। और दृष्टांत अलंकार है उपमेय और उपमान बिंब प्रतिबिंब रूप से चित्रित हों, तो ये जो है वहां पर दृष्टांत अलंकार होगा। इस प्रकार यहाँ पर सम्मिलित किए गए हैं विकल्प। आप सभी का यहाँ पर सी वाला विकल्प सही आंसर होगा, सी वाला विकल्प सही आंसर। अलंकारों के कितने भेद होते हैं? क्वेश्चन यहाँ पर 87 दिया गया है, 87 में चयन करिएगा। 8, 12, 6, 3, इनमें से आप सभी लोग चयन करिए। संजू जी, तनु जी, कल्पना जी, आनंद जी, संध्या जी, सभी लोग बताइएगा अलंकारों के कितने भेद होते हैं। बिल्कुल सरल क्वेश्चन है। 87 में आप सभी का सही आंसर होगा, 3 भेद होते हैं। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प सही आंसर है। शब्द अलंकार, अर्थ अलंकार और उभयालंकार। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, 88वां क्वेश्चन है, शब्द अलंकार यह नहीं है, नहीं बताना है यमक, श्लेष, अनुप्रास या फिर उपमा, कौन सा शब्द अलंकार नहीं है। 88 का सही आंसर चयन करिएगा, कौन सा शब्द अलंकार नहीं है चयन करना है। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर 88 है और 88 में आप सभी का सही आंसर होगा कि उपमा तो जो है अर्थ अलंकार है, शब्द अलंकार नहीं है। विकल्प नंबर डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। उपमा जो है अलंकार शब्द अलंकार ना होकर अर्थ अलंकार है, जबकि अनुप्रास, यमक, श्लेष तीनों शब्द अलंकार के भेद हैं। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, विभावना, भ्रांतिमान, संदेह, विशेषोक्ति आदि जो हैं अर्थ अलंकार के भेद माने जाते हैं। 89वां क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं क्या दिया गया है। 89वां क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, ये रहा क्वेश्चन नंबर 89 कि अधर धरत हरि के परत, ओठ दीठी पट ज्योति, हरते बांस की बांसुरी इंद्रधनुष रंग होती। और प्रयुक्त दोहे में अलंकार आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, कौन सा अलंकार होगा। कम लोग जुड़े हैं आज, क्या बात है। 89वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया है और विभावना, विशेषोक्ति या फिर तदगुण या फिर तदगुण।
इस दोहे में अलंकार चयन करना है 89 में, तो आप सभी का सही आंसर है तदगुण। आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प सही आंसर है। प्रस्तुत दोहे में तदगुण अलंकार है। जब कोई वस्तु अपना गुण त्याग कर अपने पास की किसी दूसरी वस्तु का गुण ग्रहण कर लेती है तब तदगुण अलंकार होता है, जबकि विभावना अलंकार में कारण के बिना ही कार्य होता है और विशेषोक्ति अलंकार में कारण के उपस्थित होने पर भी कार्य नहीं होता है। क्वेश्चन यहाँ पर 90 दिया है कि जिस धर्म साम्य को आधार बनाकर उपमेय उपमान में एकता स्थापित की जाती है उसे कहते हैं साधारण धर्म, वाचक, उपमान या फिर उपमेय। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया स्वामी जी 90 और 90 में आप सभी का सही आंसर क्या होगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है कि जिस धर्म साम्य को आधार बनाकर उपमेय उपमान में एकता स्थापित की जाती है उसे कहते हैं साधारण धर्म। विकल्प नंबर 1 आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, साधारण धर्म आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बिनु पद चले सुन बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना। इसमें आपके लिए क्या बताना है, अलंकार बताना है। अब भी आप सभी के लिए बताया था ये क्वेश्चन। विभावना, विशेषोक्ति, असंगति या फिर दृष्टांत अलंकार है। बिनु पद चले सुन बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना में कौन सा अलंकार होगा? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यहाँ पर अलंकार है विभावना अलंकार। विभावना आप सभी का यहाँ पर ए वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है, बिल्कुल सही। पंक्तियों में विभावना अलंकार, यहाँ पर कारण बिना जो है बिना कारण, जहाँ बिना कारण के कार्य हो वहां पर विभावना अलंकार होता है। और जहाँ कारण होने पर भी कार्य ना हो, जैसे पानी पानी बिछ मीन प्यासी, यहाँ पर कारण होने पर भी कार्य नहीं हो रहा है तो वहां पर विशेषोक्ति अलंकार होता है। जब कारण कहीं हो और कार्य कहीं हो तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है, असंगति अलंकार होता है। उसका एक उदाहरण यहाँ पर दिया है, द्रग और झत टूटत कुटुम जुरत चतुर्चित प्रीति, और पड़त गांठ दुर्जन है देखे नई अहरीति। क्वेश्चन यहाँ पर 92 दिया है, जब उपमेय को उपमान से श्रेष्ठ बताया जाए तब कौन सा अलंकार होता है। 92 में चयन करना, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा या फिर प्रतीप। पारो जी क्या होगा आप सभी का सही आंसर? रीता जी चयन करिएगा। जब उपमेय को उपमान से श्रेष्ठ बताया जाए तब अलंकार होता है कौन सा? 92 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, तो आप सभी का सही आंसर है प्रतीप अलंकार होगा। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, प्रतीप अलंकार आप सभी का यहाँ पर सही आंसर। प्रतीप का अर्थ होता है उल्टा या विपरीत। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया 93, देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही। उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार होगा? 93 में चयन करना, संगति, अतिशयोक्ति, भ्रांतिमान या फिर विभावना।
हाँ कंचन जी देख लो, साकेत नगरी है यही स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार होगा? तो अतिशयोक्ति आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, बी वाला विकल्प। अतिशयोक्ति अलंकार जहाँ किसी का वर्णन इतना बड़ा चढ़ाकर कर दिया जाए कि सीमा या मर्यादा का उल्लंघन हो जाए, वहां पर कौन सा अलंकार होता है? अतिशयोक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति अलंकार किसे कहते हैं? जहां किसी का वर्णन इतना बड़ा चढ़ाकर कर दिया जाए कि सीमा या मर्यादा का उल्लंघन हो जाए, तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। इनमें से कौन से अलंकार सादृश्य मूलक हैं? सादृश्य मूलक अलंकार 94 में चयन करना है, बताइएगा कौन सा विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। सादृश्य अलंकार, विभावना, व्यतिरेक, उत्प्रेक्षा, असंगति, नीचे विकल्प दिए गए हैं, इनमें से आप सभी के लिए चयन करना है। तो आप सभी का सही आंसर है कुमुद जी विकल्प नंबर सी सही आंसर है। विकल्प नंबर बी और विकल्प नंबर सी, व्यतिरेक और उत्प्रेक्षा, ये जो है सादृश्य अलंकार माने जाते हैं। व्यतिरेक और उत्प्रेक्षा अलंकार सादृश्य अलंकार है, सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर 95वां क्वेश्चन है कि सखी नील नवस सर से उतरा है हंस आहा तरता तरता अवतारक मौक्तिक शेष नहीं निकला जिनको चरता चरता। यहाँ पर उपरोक्त पंक्तियों में हंस किस अलंकार से संबंधित है? अपनहूति, उत्प्रेक्षा, रूपातिशयोक्ति या फिर उपमा, बताइएगा। क्वेश्चन यहाँ पर 95 दिया गया है। 95 में आप सभी के लिए कमेंट में आंसर बताना है। आज का ये आपका चैलेंज प्रश्न होगा जिसका आंसर आप कमेंट में बताइए। उपरोक्त पंक्तियों में आप सभी के लिए अलंकार बताना है, तो आप अलंकार कमेंट में जरूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आप सभी के लिए शाम को 4 बजे क्लास लाई जाती है। रस अलंकार काव्यशास्त्र से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाए गए हैं। सभी लोग इसी तरह से जुड़े रहिएगा। रात्रि में 9 बजे और रात्रि में 10 बजे एक क्लास होती है, तो उसमें भी सभी लोगों के लिए जुड़ना है। प्रमोद जी, कुमुद जी, सुरेंद्र जी और सतीश जी, लवली ठाकुर जी, भावना जी, आरती जी, निशा जी, शिल्पा जी और स्वानी जी, नीरू जी, पारू जी, अर्चना जी, अंशु जी, तनु जी, पंकज जी, दीपक जी, आनंद जी, कल्पना जी, मंजू जी, राखी जी, साधना जी, संध्या जी, संजू जी, सतीश जी और प्रिया जी, पराया पंछी, अंश जी, पंकज जी, नीलम जी और अर्चना जी, लवली ठाकुर जी, नम्रता जी, पंकज जी, संजू जी, आनंद जी, दिनेश जी, कुमुद जी, रीता जी, सरिता जी, सुरेंद्र जी, मेनका जी, आरती जी, नीरू जी, अरविंद जी और संध्या जी, सुरेंद्र जी, दिनेश जी, प्रमोद जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लवली ठाकुर जी, कीर्ति जी, कुमुद जी, अर्चना लोधी जी, संजू जी, रात्रि में 9 बजे वाली क्लास में सभी लोग जुड़ा करें अंजू जी, और रात्रि में 10 बजे दो क्लासें बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं आप सभी के लिए। अनिल ठाकुर जी बहुत बहुत शुभकामनाएं अनिल ठाकुर जी का। बीपीएससी टीजीटी में सिलेक्शन हो गया, बहुत दिन बाद आए हैं अनिल जी, बहुत बहुत शुभकामनाएं भैया, मिठाई भेज देना अब अनिल जी। बीपीएससी टीजीटी में सिलेक्शन हो गया अनिल जी का, तो सर बहुत बहुत बधाई अनिल जी के लिए, बहुत मेहनत की है अनिल जी ने। और कुलदीप जी बहुत बढ़िया, अंशु जी, आनंद जी, सुरेंद्र जी, सभी लोगों के लिए लाइक अवश्य करते जाना है। जय हिंद।